Hi guys, this is Priya and welcome back to our channel. Anarkali kurte के लिए आप लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी, इसीलिए आज के वीडियो में हम वही देखने वाले हैं जिसे कि मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करा है। इस वीडियो की जो बजट है वो अंडर थाउजेंड रुपीज की होने वाली है, जो कि आने वाले फेस्टिव के लिए भी एक अच्छा ऑप्शन हो जाएगा। फर्स्ट वाले कुर्ते के लिए मैंने यहाँ पे स्काई ब्लू कलर चूज किया है। वैसे बता दूं कि इस वीडियो में जितने भी सूट सेट हैं उनमें आपको थ्री पीस मिल जाएंगे। तो इस सेट का जो कुर्ता है उसे यहाँ पे स्काई ब्लू कलर में तो रखा ही गया है, साथ ही इसके ऊपर में आपको फ्लोरल एंड पेजले डिजाइनिंग देखने को मिल जाएंगे। ओवरऑल कुर्ते के ऊपर में प्रिंट के थ्रू इस डिटेलिंग को यहाँ पे बनाया गया है, जो कि ऐसा हो सकता है कि कुछ वॉशेस के बाद फेड आउट हो जाए। सेम डिटेलिंग आपको बैक साइड में भी देखने को मिल जाएगा और इसका जो नेक है उसे यहाँ पे you pattern में रखा गया है। नेक के इनर साइड में यहाँ पे आप इसकी ब्रांडिंग नोटिस कर सकते हो एंड मेरी साइज भी यहाँ पे मेंशन्ड है। स्लीवलेस कुर्ता है एंड क्योंकि ये एक अनारकली है तो ऑब्वियस सी बात है नीचे में आपको काफी अच्छी सी घेर मिल जाएगी। साथ ही इसकी फैब्रिक क्योंकि थिक है तो जो घेर आती है ना वो बहुत ही अच्छे से डिफाइंड होती है। वैसे वेस्ट के पार्ट में आपको कोई भी प्लीट्स वगैरह नहीं देखने को मिलते, सिर्फ इसके नीचे वाले फैब्रिक से ही वो घेर क्रिएट हो जाता है। अगर बात करें इसके कॉम्पोजिशन की तो यहाँ पे यूज हुआ है कॉटन ब्लेंड। स्किन पे कंफर्टेबल भी लगेगा, साथ ही साथ आपको स्टाइलिश भी दिखाएगा। बात करें अगर इसके पैंट की तो इसमें आपको एकदम नॉर्मल सिंपल प्लेन सा पलाजो पैंट मिल जाएगा, जो कि हाफ इलास्टिकेटेड वेस्ट के साथ आया है एंड इलास्टिक क्वालिटी बहुत ही ज्यादा अच्छी है। वैसे पैंट जो है बहुत ही अच्छे से डिजाइन किया गया है, क्योंकि अपर साइड से ये थोड़ा फिटेड वाला लुक देता है, नीचे जाके ना यहाँ पे जैसे बूट कट होते हैं वैसा टाइप का आपको ये लुक देगा। इनकेस अगर आप इसके फैब्रिक को क्लोजली देखो तो इसमें थोड़ी सी आपको टेक्सचर्स और लाइंस भी देखने को मिलेंगे, जो कि इसे खादी वाला लुक देता है। ओवरऑल मुझे पैंट बहुत ही ज्यादा पसंद आई। मटेरियल इसमें भी सेम कॉटन ब्लेंड ही यूज किया गया है और लेंथ वाइज ये वाला जो पैंट है वो मेरे एंकल के अराउंड तक आया था। वैसे कुर्ते की जो लेंथ है वो मेरे काफ के अराउंड तक आई थी। वहीं इसका अगर हम दुपट्टा देख ले तो इसमें भी आपको सेम कलर का ही दुपट्टा मिल जाएगा, जिसके ऊपर में यहाँ पे लाइंस डिजाइन किए गए हैं व्हाइट कलर से और लाइन के बीच बीच में यहाँ पे सिल्वर थ्रेड्स का यूज किया गया है। बहुत ही मिनिमल सी डिजाइनिंग है जो कि पहनने के बाद ना थोड़ा बहुत शाइन भी करता है तो काफी खूबसूरत लगता है। टैसल्स भी नोटिस कर सकते हो व्हाइट कलर में। ओवरऑल जो दुपट्टा है बहुत ही अच्छी लेंथ इसमें आपको मिल जाएगी और फैब्रिक वाइज मुझे ये सॉफ्ट तो लग ही रहा है, साथ ही साथ ये थोड़ा ना नेट टाइप का भी फीलिंग दे रहा है। ओवरऑल लुक एंड फिट आपको क्लियर हो रही होगी ट्राई ऑन में। इसके कुर्ते की भी फिटिंग मुझे अच्छी लगी, बस इसका जो स्लीव वाला पार्ट है वो मुझे थोड़ा ज्यादा लूज लगा और जो उसकी कट है वो भी थोड़ी बड़ी लगी मुझे, क्योंकि अपर साइड से वो लूज तो हो ही रहा था, साथ ही साइड में भी ये बहुत ज्यादा इधर रिवील कर रहा था। और ऐसी फिटिंग यूजुअली मुझे नहीं पसंद है, ना ही मैं किसी और को भी रेफर करूंगी। बट इनकेस अगर आप इसे पेयर कर ही रहे हो तो इसके अंदर में मैं आप लोगों को रेकमेंड करूंगी कोई भी ऐसी स्पेगेटी वगैरह पहनो जो पूरा कवर अप कर दे ताकि कोई इशू नहीं आए। क्वालिटी की ही वजह से मैं आप लोगों को ये कुर्ता जरूर रिकमेंड करूंगी। नेक्स्ट वाले सेट के लिए मैंने यहाँ पे चूज किया है येलो कलर। एग्जैक्ट जो येलो होता है वैसा नहीं है, थोड़ा सा इसका कलर मस्टर्ड टाइप का भी लगता है। ओवरऑल इसमें जो आपको कुर्ता मिल रहा है वो एकदम प्लेन सिंपल सा है। नेक इसकी यहाँ पे आपको you pattern में मिल जाएगी, जिसके इनर साइड में यहाँ पे साइजिंग मेंशन्ड है। वैसे ये वाला जो कुर्ता है वो फुल स्लीव के साथ आया है। अनारकली वाले कुर्ते ऐसे फुल स्लीव में बहुत ही ज्यादा अच्छे लगते हैं। वेस्ट वाले पार्ट तक कुर्ते को एकदम प्लेन सिंपल सा रखा गया है, बट जहाँ पे ये वेस्ट वाली पार्ट खत्म हो रही है उसी के नीचे में आपको ये प्लीट्स देखने को मिल जाएंगे। पूरा एकदम सेम डिटेलिंग इसके बैक में भी किया गया है, तो इसी की वजह से आपको नीचे साइड में बहुत ही अच्छी सी घेर मिल जा रही है। साथ ही साथ इस कुर्ते में यहाँ पे लाइनिंग भी अटैच की गई है। लेंथ वगैरह इसकी मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छी लगी। ये मेरे काफ के नीचे तक आया था। ब्रांड ने यहाँ पे कॉम्पोजिशन मेंशन नहीं किया, बट इसके डिस्क्रिप्शन में उन्होंने मेंशन कर रखा है सिल्क। टच करने में भी या फिर अगर आप इसे क्लोजली भी देखो तो बिल्कुल सिल्क वाली ही फीलिंग ये देता है। थोड़ी इसमें आपको शाइन भी मिल जाएगी और इसमें जो लाइनिंग भी यूज की गई है उसकी भी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। एंड ओवरऑल जो कुर्ता है इसी की वजह से आपको स्किन पे बहुत ही कंफर्टेबल लगने वाला है। स्ट्रेट फिट वाला पैंट मिल जाएगा जिसे कि सेम कलर में ही रखा गया है एंड वेस्ट में यहाँ पे इलास्टिक अटैच्ड है। इसमें भी सेम ही मटेरियल यूज किया गया, बट इसके फिट के बारे में मैं आगे बताऊंगी, पहले इसका दुपट्टा देख लेते हैं। तो क्योंकि ओवरऑल जो सेट एकदम प्लेन सिंपल से रखी गई है, इसीलिए इसके दुपट्टे में यहाँ पे आपको बहुत ही खूबसूरत से फ्लोरल डिजाइनिंग्स देखने को मिल जाएंगे। ऑर्गेन्जा फैब्रिक वाला दुपट्टा यहाँ पे आपको मिल रहा है जो कि लेंथ एंड विथ वाइज बहुत ही ज्यादा अच्छा है और ओवरऑल ये सूट को बहुत ही अच्छे से कॉम्प्लीमेंट करता है। बाकी इसके ट्रायल में लुक आपको क्लियर हो रही है। फिट वाइज मुझे जो कुर्ता है वो ठीक ही लगा, बट पैंट की फिटिंग मुझे उतनी ज्यादा अच्छी नहीं लगी क्योंकि मेरे थाइस के राउंड में जब मैं बैठ रही थी तो थोड़ा ये प्रॉब्लम कर रहा था, तो यही छोटी सी इशू थी। बाकी जो लुक इस कुर्ते में से आता है वो बहुत ही ज्यादा अच्छा है और डे टाइम के फंक्शंस के लिए या फिर इनकेस अगर आप कोई भी पूजा वगैरह में पहनना चाहो जिसमें आप उतना ओवरडू नहीं करना चाहते, उसके लिए ये best ऑप्शन रहेगा, जरूर इसे भी चेकआउट कर सकते हो। और गाइस नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा ये ग्रीन कलर का अनारकली सेट। वैसे पिक्चर में थोड़े ये ऑलिव टाइप का लग रहा था, बट रिसीव करने के बाद एकदम जो डार्क ग्रीन होता है वैसा ही कलर का है ये। डिजाइनिंग्स पे आए तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस कुर्ते में आपको वी नेक मिल जाएगा जिसके इनर साइड में यहाँ पे ब्रांडिंग आप देख सकते हो। ओवरऑल कुर्ते के ऊपर में यहाँ पे फ्लोरल डिजाइनिंग बनाए गए हैं और जो स्लीव्स है वो आपको थ्री फोर्थ लेंथ के मिल जाएंगे। एंड पार्ट में इसकी एक बॉर्डर भी क्रिएट की गई है, बट ये फैब्रिक का ही पार्ट है, अलग से यहाँ पे नहीं लगाया गया। आगे पीछे सेम ही डिजाइनिंग आपको देखने को मिल जाएगी। वहीं इसके वेस्ट में यहाँ पे प्लीट्स भी बनाए गए हैं जो कि नीचे में काफी अच्छा सा घेर देता है आपको। वेस्ट के यहाँ पे दोनों साइड में दो ड्रॉ स्ट्रिंग्स भी अटैच किए गए हैं जिसमें ये टैसल आप नोटिस कर सकते हो। ओवरऑल जो कुर्ते की फ्लेयर है वो भी यहाँ पे आपको काफी ज्यादा अच्छी मिल रही है। फैब्रिक वाइज यहाँ पे भी कॉम्पोजिशन मेंशन नहीं है, बट डिस्क्रिप्शन में इसके मेंशन किया गया है प्योर कॉटन और इसी की वजह से ये आपको काफी ज्यादा कंफर्टेबल रखने वाला है। फैब्रिक इसका बहुत ही ज्यादा ब्रीदेबल है, साथ ही डार्क कलर होने के कारण आपको शेयरनेस की भी कोई इशू नहीं आने वाली। पैंट भी अगर इसका हम देखें तो इसे ग्रीन कलर में तो रखा ही गया है, बट सूट से बिल्कुल अलग हटके इसका पैंट है, क्योंकि पैंट के ऊपर में यहाँ पे फ्लोरल डिजाइनिंग तो क्रिएट किए ही गए हैं बट उतने डेंस से डिजाइनिंग नहीं है। वैसे इसके वेस्ट में यहाँ पे आपको इलास्टिक मिल जाएगी और यहाँ पे भी आपको स्ट्रेट फिट वाला ही पैंट मिलता है। पैंट भी कॉटन फैब्रिक से ही बना है जो कि आपको बहुत ही कंफर्टेबल लगने वाला है। फिटिंग वगैरह भी मुझे इसकी काफी अच्छी आई। इस पैंट में आपको पॉकेट भी मिल जाएगा जो कि मुझे बिल्कुल भी लॉजिकल ही नहीं लगा कि इन्होंने अनारकली सूट सेट में पैंट में पॉकेट क्यों दे दिया, कोई इसे एक्सेस भी कैसे करेगा आप ही बताओ। बाकी लेंथ वाइज जो पैंट है वो मेरे एंकल के ही अराउंड तक आया था। दुपट्टा एकदम पैंट से मैच होता हुआ रखा गया है, बट इसकी जो विड्थ एंड लेंथ है वो बहुत ही ज्यादा अच्छी लगती है, जो कि इस कुर्ते में ना एकदम चार चांद लगा देता है। और क्योंकि फैब्रिक यहाँ पे भी कॉटन है तो ये दुपट्टा भी आपको काफी कंफर्टेबल रखने वाला है। वहीं दुपट्टे का जो एंड पार्ट है यहाँ पे आपको फ्लोरल डिजाइनिंग्स देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल लुक एंड फिट आपको इसकी क्लियर हो रही होगी। मुझे ये वाला जो सूट सेट है वो कंफर्ट में ए वन लगा। साथ ही इसकी लुक वगैरह भी बहुत ही अच्छी आती है। इनकेस अगर आप कोई भी डे टाइम के फंक्शन वगैरह में जा रहे हो तो उसके लिए जरूर आप इसे कैरी कर सकते हो, आप पूरे दिन बहुत ही कंफर्टेबल रहोगे। और नेक्स्ट वाला कुर्ता है हमारा ग्रे कलर में, बट इसमें आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी गाइस, अब हम टेलीग्राम पे भी आ गए हैं, तो मेक श्योर कि आप हमें वहां पे भी फॉलो कर लेना, क्योंकि आने वाले सेल में हम वहाँ पे बहुत ही अच्छे अच्छे डील शेयर करने वाले हैं। अब आ जाते हैं इस कुर्ते पे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें मैंने कलर चूज किया है ग्रे, और इस कुर्ते के ऊपर में आपको व्हाइट कलर से यहाँ पे डिजाइनिंग्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि फैब्रिक का ही पार्ट है, प्रिंट वगैरह नहीं किया गया इसके ऊपर में। नेक इसमें आपको राउंड मिल जाएगा और स्लीवलेस वाला ये वाला भी कुर्ता है। साथ ही नीचे में बहुत ही अच्छी सी आपको फ्लेयर मिल जाएगी, जिसके लिए इसके वेस्ट में यहाँ पे प्लीट्स क्रिएट किए गए हैं। वहीं बैक साइड में भी आपको ये सेम डिटेलिंग डिजाइनिंग देखने को मिलता है। साथ ही अनारकली का जो एंड वाला पार्ट है यहाँ पे आप देख सकते हो व्हाइट कलर की लेस अटैच की गई है। तो ओवरऑल कुर्ते के डिजाइन के साथ ये वाली लेस बहुत ही अच्छे से जा रही है। अगर बात करें इसके कॉम्पोजिशन की, तो यहाँ पे भी मुझे नहीं लगता कि ब्रांड ने मेंशन किया होगा, नहीं उन्होंने यहाँ पे भी मेंशन नहीं किया। वैसे ये वाला जो कुर्ता है वो भी अगेन कॉटन मटेरियल से ही बनाया गया है, तो आपको ये कंफर्टेबल भी रखने वाला है। यहाँ पे आपको की होल वाला पैटर्न मिल जाएगा, जिसके क्लोजर के लिए एक बटन अटैच की गई है। ओवरऑल लेंथ वाइज ये वाला जो कुर्ता है वो मेरे काफ के नीचे तक आया था। लेंथ वगैरह काफी अच्छी मिल रही है आपको इसमें। वहीं जो पैंट है वो कुर्ते से एकदम मैच होता हुआ रखा गया है। सेम डिटेलिंग डिजाइनिंग यहाँ पे भी आप देख सकते हो, जिसके वेस्ट में चौड़ी सी इलास्टिक अटैच्ड है एंड इसकी क्वालिटी बहुत ही ज्यादा अच्छी है। साथ ही पैंट जो है वो लेंथ वाइज मेरे एंकल के अराउंड तक आया था। दुपट्टा है उसे एकदम प्लेन सिंपल सा रखा गया है, क्योंकि पूरे सूट में यहाँ पे काफी ज्यादा डिजाइनिंग है और ये कॉन्सेप्ट मुझे अच्छी लगी। साथ ही दुपट्टे में आपको लेंथ एंड विड्थ बहुत ही ज्यादा अच्छी मिल रही है। और यहाँ पे भी मैं बता दूं कि आपको कॉटन फैब्रिक का ही दुपट्टा मिल जा रहा है। बस इसका सबसे खराब पार्ट ये है ना कि इसके एंड वाली टैसल आप देखो, यहाँ पे उन्होंने गोल्डन कलर का टैसल लगा रखा है। पता नहीं क्या कलर कॉम्बिनेशन सोच के उन्होंने यहाँ पे इसे लगा दिया। सूट के एंड पार्ट में यहाँ पे व्हाइट कलर की लेस है एंड यहाँ पे गोल्डन। क्या ही कलर कॉम्बिनेशन उन्होंने बनाया ना, मुझे ये समझ नहीं आया। पिक्चर में मैंने जब देखा था तो वहां पे उन्होंने व्हाइट कलर की ही टैसल दिखा रखी है। सिर्फ और सिर्फ इसी की वजह से मुझे ना पूरा लुक ही बेकार लग रहा था। तो इसके दुपट्टे की ये गोल्डन वाली पार्ट छोड़ के बाकी ओवरऑल जो इसकी फिट है वो बहुत ही ज्यादा अच्छी लगी मुझे। वैसे ओवरऑल फिट एंड लुक आपको ट्राई में क्लियर हो रही होगी। कुर्ते की फिट से लेके पैंट की फिट बहुत ही अच्छी यहाँ पे आपको मिल रही है। आप अपने ओरिजिनल साइज के लिए जा सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और गाइस लास्ट वाला जो हमारा कुर्ता है उसमें मैंने रेड कलर चूज किया है, बट इसमें आपको और भी कलर्स देखने को मिल जाते हैं। कुर्ते को थोड़ा बांधनी डिजाइनिंग साइड में रखा गया है और ये पैटर्न मुझे बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लगता है। वैसे इस कुर्ते में आपको हॉल्टर नेक मिल जाता है और क्लोजर के लिए बैक साइड में इसकी आप की होल पैटर्न नोटिस कर सकते हो। ऑब्वियसली इसमें स्लीव्स आपको नहीं मिलते, बाकी आगे पीछे इसके सेम ही डिटेलिंग्स डिजाइनिंग्स रखे गए हैं। वैसे जितनी भी डिजाइनिंग आप इसके ऊपर में देख रहे हो वो फैब्रिक का ही पार्ट है। वेस्ट वाले पार्ट में कोई भी प्लीट्स वगैरह नहीं क्रिएट की गई, बट नीचे वाले पार्ट में आपको डिसेंट सी घेर मिल जा रही है। लेंथ वाइज ये वाला जो कुर्ता है वो मेरे काफ के अराउंड तक आया था। वहीं जो इसका पैंट है उसे भी यहाँ पे रेड कलर में ही रखा गया है, बट पूरे पैंट के ऊपर में यहाँ पे फ्लोरल डिजाइनिंग्स बनाए गए हैं छोटे छोटे से। साथ ही बता दूं कि ये सारी भी डिजाइनिंग्स फैब्रिक के ही पार्ट है। स्ट्रेट फिट वाला पैंट मिल जाएगा जिसके वेस्ट में इलास्टिक अटैच्ड है एंड इलास्टिक क्वालिटी आप देख ही सकते हो बहुत ही अच्छी है। वैसे फैब्रिक वाइज इसके पैंट एंड कुर्ते में यूज हुआ है चंदेरी सिल्क, जो कि आपको बहुत ही कंफर्टेबल रखने वाला है। देखो मुझे भी ये चंदेरी सिल्क एक्चुअल में क्या होता है वो पता नहीं है, बट टच करने में अभी जैसा मैं फील कर रही हूँ वही मैं आप लोगों को बता रही हूँ। खैर ये सारी चीजें हो गई कॉम्पोजिशन की। अब देख लेते हैं इसका दुपट्टा, जो कि अगेन रेड कलर में ही रखा गया है, बट इसके दुपट्टे में यहाँ पे आपको बांधनी वाली डिजाइनिंग देखने को मिल जाएगी। साथ ही फ्लोरल पैटर्न्स का भी यूज किया गया है। लेंथ वगैरह तो इसमें आपको अच्छी मिल रही है, बट विथ वाइज मुझे ये वाला जो दुपट्टा है उतना ज्यादा कुछ खास नहीं लगा और दुपट्टे की जो फैब्रिक है वो मुझे उतनी ज्यादा अच्छी भी नहीं लग रही, थोड़ा ये रफ रफ टाइप का लग रहा है। वैसे डिस्क्रिप्शन में उन्होंने कुछ वैसा मेंशन नहीं कर रखा, इसीलिए मैं यहाँ पे आप लोगों को कुछ कोट नहीं कर रही। बात कर ले अगर इसके ओवरऑल लुक एंड फिट की, तो मुझे ये वाला कुर्ता एकदम डिसेंट टाइप का ही लगा। प्राइस वाइज भी ये वाला जो कुर्ता है वो मुझे एट हंड्रेड के राउंड में मिला, तो उसके अकॉर्डिंग मुझे इसकी क्वालिटी उतनी ज्यादा वर्थ नहीं लगी। फिट वगैरह सही थी, कंफर्टेबल भी था, बट प्राइस को अपने जस्टिफाई नहीं कर रहा था। एंड I hope guys आपको ये कलेक्शन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही अगर आपके मन में कोई सजेशन या फिर क्वेश्चन हो तो वो भी जरूर कमेंट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बाय, जय हिंद, पीस।